सेलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो आपको हमारी युट्यूब चैनल पे स्वागत है दोस्तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भोजपुरी इंडेस्ट्री की एक बेश्ट हीरोगी गूंजनपंद के बारे में जानेंगे गूंजनपंद का घर का है और भोजपुरी इंड़स्टि में आने की इनकी पूरी इंट्री और इनकी पहली फिल्म कौन थी और इनोंने किस फिल्म से डेब्यू किया था चलिए इनके बारे में ये सब बाते जानते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं वैसे बात करें दोस्तों गुंजन पंत की तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि गुंजन पंत भोजपुरी इंडरेश्टी की एक बेश्ट हीरोईन है दोस्तों और वो भोजपुरी इंडरेश्टी के हर एक्टर के साथ फिल्म में काम कर चुकी है दोस्तों वहीं बता दू कि कि गुझवन पंध की उम्र 30 वर्श की हो चुकी है दोस्तों और गुझवन पंध भोजपुरी इन्र divisions की एक बेस्ट हिरोईन है दोस्तों आज कल की movie में वह बहुत ही कम नजर आती है दोस्तों लेकिन दोस्तों साल 2015 14 की ственu movie में वह ज्यादा देखि जाती थी दोस्तों और भोशपूरी के बड़े-बड़े star के साथ हो नजर आती थी दोस्तों वहीं इनकी भोचपूरी इंडिस्टी की पहली फेल्म की बात करें तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि भोशपूरी इंडिस्टी की इनकी पहली फिल्म थी करनी के फल आज ना तो कल से भोजपुरी इंडेस्टी में इन्होंने डेव्यू किया था साल 2012 में उसके बाद भोजपुरी इंडेस्टी के एक से एक बढ़के भोजपुरी इंडेस्टी के फिल्म मेनेजर आने लगी और फिल्म देती गई उसके बाद इनकी भोजपुरी इंडेट्री में एक से एक बड़ी बड़ी बहतरीन फिल्म रिलीज हुई वही दोस्तों इनकी पढ़ाई के रियर के बारे में बात करें दोस्तों बता दू कि इनकी हाई स्कूल की पढ़ाई उत्रा खंड बिद्याले में हुई है दोस्तों उसके बाद इन्हों ने अपनी पढ़ाई भौपाल के नूतिन कॉलेज भौपाल मध्धे परदेश में पूरा किया दोस्तों उसके बाद वो फिल्मी लाइन में आगई और मुम्बई आ गई और मुम्बई में काम करने लगी दोस्तों चलिए बात करते हैं इनकी साधी केरियर के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि गुंजन पंत ने अभी तक साधी नहीं किया है जी है दोस्तों अभी तक इन्हों ने साधी नहीं किया है लेकिन यह जब भी साधी करेंगी इनका साधी का वीडियो सबसे पहले हमारे चैनल पे मिलेगा दोस्तों बात करें इनकी बेहतरीन कुछ फिल्मों के बारे में तो दोस्तों मैं बता दू कि इनकी केरियर की कुछ बेहतरीन फिल्म है दोस्तों सुहाग नहले पे दहला हमार मदर इंडिया और लचमन रेखा जैसी फिल्मों में यह नजर आ चुकी है दोस्तों वहीं इनकी दोस्तो चलिए बात करते हैं भोजपुरी इंडेस्टी में आने की इनकी इंट्री की कब इन्होंने भोजपुरी इंडेस्टी में कदम रखा था तो दोस्तो मैं आपको बता दू कि साल 2011 में इन्होंने भोजपुरी इंडेस्टी में कदम रखा था जी हैं दोस्तो साल 2011 में इ उत्राखंड में है दोस्तों और यह नाइनी ताल उत्राखंड से विलोम करती हैं दोस्तों आप वीडियो में गुंजन पंत का घर देख सकते हो तो दोस्तों अगर आप भी गुंजन पंत के फैन है तो हमारी यूट्यूब चैनल सस्क्राइब करके वेल आइकन पर क्लिक कर द कर दो हमारी जाहीत पत्राखंड में पंत कर दूदू एाल ऑ कर दूदू पन कर दो कर्दरी जू हैं अजू दो ए कृद्स आपी राओन कर दूदू लगता हैं ऊपकर दूदूकर